ओम शांति। पतियों का पति, सलोना साजन, मीठा बाप, अमरनाथ, संगम की शुभ वेला में आकर माताओं पर ज्ञान का कलश रखते हैं। ज्ञान की ऐसी अमृत वर्षा करते जिस वर्षा में आत्माएं स्नान कर शीतल हो जाती और अमरपुरी का मालिक बन जाती हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज के 5 मई 2023 के मधुर महावाक्यों को। हम बच्चे कलयुगी गोवर्धन पर्वत को उठाने के लिए कौन सी अंगुली देते हैं? पवित्रता की। अम्मा मरे तो कौन सा हलवा खाना? ज्ञान का। रूप बसंत बच्चों को क्या करना है? बाप को याद करना है, भारत का श्रृंगार करना है, ज्ञान रत्नों का बीज बोना है। नंबरवार पद कौन से हैं? सूर्यवंशी बाप और वर्षे को याद करने वाले, चंद्रवंशी कम याद करने वाले, प्रजा दासदासियां याद न करने वाले। भारतवासियों के और धर्मों भारतवासियों के और धर्मों में कन्वर्ट होने का क्या परिणाम हुआ? संख्या कम हो गई, नाम हिंदू रख दिया। हम आत्माएं किस वतन में किस अवस्था में रहती हैं? मूल वतन साइलेंस, सूक्ष्म वतन मूवी, स्थूल वतन टॉकी। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा नहीं है। पाप आत्मा पुण्य आत्मा। कुछ बातों के लिए बाबा ने बताया ऐसा नहीं है। पाप परमात्मा पुण्य परमात्मा श्री कृष्ण आचार्य कहा जाता है। लक्ष्मी नारायण त्रिकालदर्शी थे, ऋषि मुनि आदि त्रिकालदर्शी थे। आग और कपूस इकट्ठे नहीं रह सकते। कलयुग की आयु अभी चालीस हजार वर्ष बाकी है। ब्रह्म परमात्मा है, उसमें आत्माएं लीन हो जाएंगी। बाप के सिवाय किसी और को ज्ञान सागर कहा जाता है। क्रिश्चियन को बल मिल जाए तो विश्व का मालिक बन सकते हैं। विद्वान लोग जो गीता वेदांत सुनाते हैं वह एक एक वर्शन लाखों रुपयों का है। जहाँ आत्मिक स्नेह है वहाँ सभी के द्वारा सदा ही किस चीज़ की प्राप्ति स्वतः होती है? सद्भावना, सहयोग की भावना।
सन्यासियों को कौन सी बातें समझानी है? हम हैं प्रवृत्ति मार्ग वाले राजयोगी, तुम राजयोग नहीं सिखला सकते हो। तुम हो निवृत्ति मार्ग वाले हठ योग सन्यासी, तुम्हारा है हठ योग कर्म संन्यास। वास्तव में कर्म संन्यास तो होता ही नहीं है। तुम हो रजोगुणी सन्यासी, क्योंकि शंकराचार्य द्वापर में आते हैं। हमें किन बातों की धारणा करनी है? बहुत मीठा बनना है, अपने शांत स्वरूप में स्थित रहना है, सदैव हर्षित मुख, खुश मिजाज रहना है, कभी रोना नहीं है, ज्ञान योग में तीखा जाना है, ध्यान की आश नहीं रखनी है, भारत को सेल्वेज करने के लिए पवित्रता की प्रतिज्ञा करनी है, जीते जी सबसे छुट्टी ले लेनी है, किसी का भी चिंतन नहीं करना है। पहले का पाठ। हमें किन बातों की धारणा करनी है? बहुत मीठा बनना है, अपने शांत स्वरूप में स्थित रहना है, सदैव हर्षित मुख, खुश मिजाज रहना है, कभी रोना नहीं है, ज्ञान योग में तीखा जाना है, ध्यान की आश नहीं रखनी है, भारत को सेल्वेज करने के लिए पवित्रता की प्रतिज्ञा करनी है, जीते जी सबसे छुट्टी ले लेनी है, किसी का भी चिंतन नहीं करना है, पहले का पढ़ा हुआ सब भूलना है, ग्लानि की बातें नहीं सुननी है, देखते हुए नहीं देखना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। मीठे बाबा ने आज अपने बच्चों को सर्वगुण संपन्न देवता बनाने के लिए मीठा बनने, हर्षित मुख, खुश मिजाज रहने और अपना स्वभाव शांत चित्त बनाने की शिक्षाएं दी हैं, जिन शिक्षाओं पर आज हम सारा ही दिन अवश्य अटेंशन देंगे। ओम शांति।